हेलो गाईज, वेलकम टू माई यूटूब चैनल वाव वीडियो और दोस्तों आज हम डिसकस करेंगे 11 सितंबर 2018 के सारी important current affair question तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो दोस्तों आज का पहला question आपको बताना की हाली में भारत और किस देश के बीच संयुक्त सैन अभ्यास नोमेडिक एलिफेंट 2018 आपको नामयाद रखना है नोमेडिक एलिफेंट 2018 शुरू होगा आपके option है A. रवांडा, B. युगांडा, C. मंगोलिया या फिर D. साउथ अपर आपको नामयात रखना है Five Whills Training Area में युद्दभ्यास नोमेडिक एलिफेंट शुरू होगा ठीक है अब बात कर लेते हैं इस युद्दभ्यास के बारे में, बनाया आता है ठीक है और इस यूद दभ्यास में भारती दल का प्रतने दित्त जो आप फोटो में भी देख पा रहे होंगे कि 17 पंजाब रेजिमेंट के एक दल द्वारा किया जाएगा ठीक है तो इसमें आपका option C सही हो जाएगा मंगोलिया ठीक है चलिए बढ़ते हैं अधिनियम 216 या फिर D अधिनियम 217 तो दोस्तों हाली में स्वास्थ परिवार कल्यान मंत्रारे ने 10 सितंबर 18 से लागू होने वाले HIV और एट्स 217 को लागू करने की गोशड़ा की है अधिनियम इसमें आपका option D सही हो जाएगा अधिनियम 217 ठीक है अब बात कर लेते हैं इसके अंतरगित के क्या चीज़े आएगी तो या दिनियम 20 अप्रेल 217 को पारित किया गया था जो उपचार, रोजगार और कार्यस्थल पर HIV से पीडित लोगों के साथ होने वाले भेदबाव को रोकने के लिए बनाया गया था तो इसमें आपका option D सही हो जाएगा और पारम किया है आपकी option है A. स्रीडंका, B. बांगलादेश, C. नेपाल या फिर D. इनमें से कोई नहीं दोस्तों हाली में भारत और बांगलादेश ने संयुक्त रूप से 10 सितंबर 2018 को बांगलादेश में भारत ने तीन परियोजनाओं की सुरवात किये तो इसमें आपका option B सही हो जाएगा बांगलादेश अब ये तीन परियोजना है कौन-कौन सी है मैं बारी-बारी से हम लोग discuss कर लेते हैं जो पहली परियोजना है उसके तायत भारत बांगलादेश में 500 मेगावाट के अतरिक विजली अपोर्ती करेगा और जो दूसरी परियोजना है उसमें त निर्मित किया जाएगा उसका फिर से निर्माण किया जाएगा ठीक है तो ये तीन परियोजना है जो भारत ने बांगलादेश में लागू करेंगी तिसमें आपका option B सही हो जाएगा बांगलादेश ठीक है चलिए बढ़ते हैं आज के next question पर दोस्तों आज का अगला question आप को लेकर होने वाला चौथा विश्व सिखर संबेलन कहां योजित किया गया है आपकी option है A हैदराबाद B एहमदाबाद C नई दिल्ली या फिर D भुपाल तो दोस्तों हाली में सिच्छर संसानों की मानिता को लेकर होने वाला चौथा सिखर संबेलन जो नई दिल्ली में मा दो पर बात की गई है तो यह सिखर संबेलन नेशनल बोर्ड आफ एकसीट्रेशन द्वारा आयोजीत एक दो वारशिक कारिकरम है जो हर दो वर्ष पर आयोजीत होता है जिससे सिखर संस्तानों से जुड़े लोगों को ग्यान और जानकारी साजा करने का उसर दिया सके और इस उसका जो थीम है वो है परिणाम आधारित मानेता में चुनावतियां और आउसर ठीक है आपको द्यान में रखना है परिणाम आधारित मानेता में चुनावतियां और आउसर तो इसमें आपका उप्शन सी सही हो जाएगा नहीं दिल ली ठीक है चलिए बढ़ते हैं आज के दी उत्तराखंड तो दोस्तों हाली में भारत और अमेरिका के बीच होने वाला संयुक्त साइन अभ्यास युद्धभ्यास इसका नाम है आप इसे नाम से याद रखे युद्धभ्यास दौट्थारा सोला से 29 सितंबर दौट्थारा के बीच उत्तराकंड में आयोजित किया जाएगा तो इसमें आपका option D सही हो जाएगा उत्तराकंड ठीक है अब बात कर लेते हैं युद्धभ्यास के बारे में दिविजन भाग लेगी ठीक है तो इसमें आपका option D सही हो जाएगा उत्तराकंड तो आपको इस question से तिनी जानकारी मिल जाती है चलिए बढ़ते हैं आज के next question पर दोस्तों आज का अगला question आपको उताना कि हाली में भारत में पहली बार biometric boarding से पहचान सुनच्चित करने वाला airport कौन सा बनेगा आपके option है A कोची B बैंगलूरू C मुंबई या फिर D नई दिल्ली तो दोस्तों paperless और पूरी तरह से digital बनाने के लिए उठा किये जा रहे प्रयासों के मद्दे नजर जो है हाली में बैंगलूरू के केमपे गउड ठीक है बैंगलूरू के केमपे गउडा international airport को जो है biometric boarding से पहचान सुरस्तित करने वाला जो है देश का पहला airport बन जाएगा तो इसमें आपका option B सही हो जाएगा बैंगलूरू ठीक है आपको इस question से इतनी points मिल जते हैं चलिए बढ़ते हैं अचके अगले question पर दोस्तों तो दोस्तों में हाली में राजस्तान सरकार के परेटन विभागने जो है राज जी के युद्ध छेतर परेटन योजना जो वहाँ पर सुरू होगी उसकी गोश्टा की है तो इसमें आपका option D सही हो जाएगा राजस्तान ठीक है तो इस question से आपको तनी जनकरी मिल जती है ब वीडियो को ज्यादा सज्यादा लाइक करिए सेर करिए और साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और जो है साथ में बैल आइकन दबाद दीगा ताकि जो है अगली कोई भी वीडियो अपलोड हो तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए और मिलते हैं आप से